अगर आपका टैरो Occultt में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर जो भी मेन मेन टॉपिक हैं, each and everything connected and related to tarot is covered in this course. अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर बन सकते हैं, अपना करियर टैरो में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं जुलाई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी आपके लिए, इस Relationship के लिए आप क्या महसूस करेंगे, फाइनली जुलाई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, यानी कि लगन से भी देख सकते हैं, नाम की राशि से भी देख सकते हैं, सन साइन मून साइन से भी देख सकते हैं। जिस साइन से आप कनेक्टेड फील करते हैं या फिर आपको लगता है कि ये आपका साइन है, उसी साइन के हिसाब से आप Tarot Reading को देख सकते हैं। तो चलिए जी देखते हैं कि जुलाई 2024 में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। Taurus आप लोगों के लिए देखेंगे जुलाई 2024 में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है टू ऑफ इमोशंस। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर जुलाई स्टार्टिंग में आप अपने Partner के साथ एक टुगेदरनेस चाहते हुए दिख रहे हैं, बहुत एक Love, केयर, प्यार, मोहब्बत महसूस करते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसा लग रहा है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा उनका साथ आपको मिले, एक कंपेनियनशिप उनके साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर होपलेस रोमांटिक का कार्ड भी कहीं इन्हीं एनर्जीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है। बहुत होपलेसली रोमांटिक आप होते हुए दिख रहे हैं। Partner की हर चीज़ आपको अच्छी दिख, लगती हुई दिख रही है, क्योंकि यहाँ पे देखिए ब्यूटी का कार्ड कहता है या तो उनकी फिजिकल अपीयरेंस से आप बहुत अट्रैक्ट हो रहे हैं या फिर जो भी वो कह रहे हैं, कर रहे हैं, आपको बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है, आपको बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। और देखिए फिर से कहूँगी, होपलेस रोमांटिक का कार्ड कहता है कि बहुत एक रोमांटिक फीलिंग्स आपके मन में उनके लिए हैं, प्यार मोहब्बत उनके लिए रहता हुआ दिख रहा है या महसूस करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए मिड जुलाई में या फिर जुलाई मंथ भी हो सकता है, डिटोरिएशंस का कार्ड कहता है कि कुछ इश्यूज, कुछ मसले भी हैं और आप बहुत बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर है उनके पैर चेन से बंधे हुए हैं, तो कुछ तो आपके Relationship में जुलाई मंथ में हो रहा है जिसकी वजह से आप बंद, बहुत बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे रीज़न सब taurus के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके कुछ पुराने बिलीफ सिस्टम्स हैं, आपके कुछ पुराने एक्सपीरियंसेस हैं जिनकी वजह से आप खुल के आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि जैसे आपके पैर जकड़ गए हैं। कुछ के लिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं।
एक्सटर्नल या फिर इंटरनल, जिसकी वजह से जो आप कहना चाहते हैं, करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं। अगेन बहुत एक लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस आप महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए फाइव ऑफ मटेरियल्स का कार्ड भी कहीं एक रिजेक्शन वाली एनर्जीज की बात करता है। रिजेक्शन मैं नहीं कहूँगी, जैसे होता है ना दरवाज़ा बंद हो गया आप दोनों के बीच में। कुछ taurus के लिए हो सकता है कि आप ये दरवाज़ा बंद कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आपके Partner ने ये बंद किया है। तो कहीं एक ब्लॉकेज आप दोनों के बीच में रहती हुई दिख रही है। अब देखिए ये भी सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए हो सकता है कि आपने उनको सोशल मीडिया पे ब्लॉक किया या उन्होंने आपको सोशल मीडिया पे ब्लॉक किया, और अगर सोशल मीडिया पे नहीं ब्लॉक किया तो कहीं मेंटल इमोशनल एक ब्लॉक महसूस कर रहे हैं, या तो आप उनको इतना अपनी एक्टिविटीज़ में, अपनी चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, या फिर आपको ऐसी फीलिंग आ रही है कि भाई वो आपको उतना नहीं इंक्लूड कर रहे हैं अपनी चीज़ों में, किसी लेवल पे अवॉइड कर रहे हैं, किसी लेवल पे इग्नोर कर रहे हैं। और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज भी यहाँ पर पेज ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है एक इरिटेशन, एक फ्रस्ट्रेशन आप महसूस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा उनको सोशल मीडिया पे स्टॉक कर रहे हैं, बहुत क्यूरियस कुछ चीज़ों के लिए होते हुए दिख रहे हैं, और आपका कम्युनिकेशन भी थोड़ा सा यहाँ पर काफ़ी ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड रहता हुआ दिख रहा है, थोड़े से डिफेंसिव भी आप चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे फोर ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि जो आप उनके लिए महसूस कर रहे हैं कहीं वो भी आपके लिए वैसा ही महसूस करते हुए दिख रहे हैं। फोर ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड भी कहीं टुगेदरनेस की बात करता है, कंपेनियनशिप की बात करता है। इनफैक्ट कुछ taurus के Partner के लिए हो सकता है वो आपके साथ वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं, या फिर आपके साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं, मैरिज चाह रहे हैं, लिव इन चाह रहे हैं, एंगेजमेंट चाह रहे हैं, और आपकी भी कहीं ऐसी ही एनर्जीज हमने टू ऑफ कप्स के कार्ड में देखी। तो कहीं देखिए सिमिलर सा आप दोनों महसूस करते हुए दिख रहे हैं, लेकिन कहीं you know आपके Partner बहुत ज़्यादा ओवर थिंक कर रहे हैं, और ओवर थिंक का रीज़न कुछ भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे फियर एंड रिस्क के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत मन ही मन किसी चीज़ को लेकर डर रहे हैं, वो किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाहते, और हो सकता है आपके साथ Relationship में आगे बढ़ने के लिए उनको रिस्क लेना है, उनको कुछ चीज़ों में जैसे हम लोग बोलते हैं ना जुआ खेलना है, गैम्बल खेलना पड़ेगा। फिर से कहूँगी देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए रिस्क लेने की ज़रूरत है, और वो आपके साथ टुगेदरनेस चाह तो रहे हैं लेकिन रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं, तो जाहिर सी बात है फियर भी होगा, इनसिक्योरिटी भी होगी, परेशान भी होंगे, तो बहुत ज़्यादा ओवर थिंक करते हुए दिख रहे हैं, बहुत एक लो एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ taurus के Partner के लिए लिटरली हो सकता है कि एक डिप्रेसिंग वाली एनर्जीज रह रही हैं, जहाँ पे ओवर थिंक कर रहे हैं, बहुत परेशान हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा you know टेंशन स्ट्रेस ले रहे हैं और यहाँ पे टेंशन स्ट्रेस का रीज़न एक्सटर्नल नहीं रहता हुआ दिख रहा है, उन्हीं के थॉट्स, उन्हीं की इनसिक्योरिटीज़, उन्हीं का डर एक रीज़न ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। आपके साथ टुगेदरनेस चाह रहे हैं, रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं, ये एक बहुत बड़ा रीज़न रहता हुआ दिख रहा है। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी वर्क एंड हैंगमैन के कार्ड्स कहते हैं कि अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे या फिर जो भी वो करते हैं उस पर ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं, उसमें अपने आप को बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व करते हुए दिख रहे हैं और कहीं you know काफ़ी कॉम्प्रोमाइज़ एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं या फिर एक स्टक एनर्जीज वो महसूस करते हुए दिख रहे हैं। उनको भी ऐसा लग रहा है जैसे कि उनके हाथ बंधे हुए हैं, पैर बंधे हुए हैं, जैसे कि हमने आपके लिए भी इस कार्ड में देखा। तो देखिए कहीं सिमिलर सी एनर्जीज आपकी और आपके Partner की रहती हुई दिख रही हैं। इनफैक्ट आपके Partner ज़्यादा ओवर थिंक करते हुए दिख रहे हैं और आप ज़्यादा एक अकेलापन महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए सबसे पहला कार्ड है यहाँ पे डेविल, और जाहिर सी बात है जब आप दोनों की ऐसी एनर्जीज हैं तो किसी ना किसी लेवल पे प्रेशर, टेंशन, स्ट्रेस तो रहेगा ही रहेगा। और डेविल का कार्ड कहीं थोड़ा सा एक कंट्रोलिंग वाली एनर्जीज की भी बात करता है, तो हो सकता है आप या आपके Partner कंट्रोलिंग हो रहे हैं। और एक फिजिकल इंटीमेसी भी चाहने की बात करता है, फिजिकल बहुत ज़बरदस्त एक अट्रैक्शन भी महसूस करने की बात करता है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। लेकिन ये डेविल का कार्ड किसी भी हिसाब से कहीं एक प्लेजेंट एनर्जीज की बात नहीं करता है, ये कहीं ऑब्सेसिव पॉजेसिव एनर्जीज की भी बात करता है। तो कुछ ऐसा ही इस Relationship में जुलाई स्टार्टिंग में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन यहाँ पे डिस्टेंस का कार्ड कहता है किसी भी लेवल पे आप दोनों के बीच में एक डिस्टेंस आ रहा है। अब देखिए इस डिस्टेंस के सब taurus और उनके Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है taurus, या तो आप जुलाई मंथ में ट्रैवल कर रहे हैं या आपके Partner ट्रैवल कर रहे हैं, जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में एक डिस्टेंस आ रहा है, इश्यूज हो रहे हैं। लॉन्ग डिस्टेंस Relationship चाहे वो बहुत ही टेम्प्रेरी हो, चाहे you know बहुत टाइम से हो, उसकी वजह से इश्यूज तो रहते ही रहते हैं। और यहाँ पर एस ऑफ वॉइसेस का कार्ड कहता है कि थोड़े से लॉजिकल, थोड़े से you know mind से आप दोनों में से कोई एक चल रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए फ्रेजाइल का कार्ड कहता है कि बहुत वल्नरेबल आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं। रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे और मैंने बहुत डिटेल में आप दोनों की एनर्जीज बताई हैं। आपकी सिचुएशन है, आपकी लाइफ है, आप ज़्यादा समझ पा रहे होंगे। और कहीं फिर से कहूँगी डीपर लेवल के लिए वल्नरेबल महसूस करते हुए दिख रहे हैं और इसीलिए शायद you know nine of inspiration reverse का कार्ड कहता है कि उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं, कुछ चीज़ों को लेकर गिव अप करते हुए दिख रहे हैं, हार मानते हुए दिख रहे हैं।
एंड पोटैटो काउच का कार्ड भी कहीं इसी चीज़ को कंफर्म करता है। ऐसे लग रहा है जैसे भाई थक गए और हिम्मत नहीं है एफर्ट करने की, इनिशिएटिव लेने की, और कहीं you know उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, अपनी तरफ से आउट ऑफ द वे जाके एफर्ट नहीं करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए टैरो गाइडेंस के लिए होता है, इस रीडिंग से गाइडेंस लेके आप चीज़ों को बेहतर भी कर सकते हैं, जुलाई मंथ की एनर्जीज़ को भी बेहतर कर सकते हैं। और फिर से कहूँगी आपकी सिचुएशन है, आप ज़्यादा समझ पा रहे होंगे और अकॉर्डिंगली अगर आप पॉजिटिव चेंजेस करते हैं तो जुलाई मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर पाएंगे, नहीं तो जो चल रहा है उसके हिसाब से इस तरीके से आपका जुलाई मंथ जाता हुआ दिख रहा है। तो ये था taurus आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।